जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं भाई Kotak Mahindra bank one of the best bank था, जहां पर अपना जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट आप ओपन करवा सकते थे। फिलहाल उसको आरबीआई की तरफ से बैन कर दिया गया है। अगर हम किसी पेमेंट बैंक के बारे में बात करें तो मेरा फेवरेट पेमेंट बैंक था पेटीएम पेमेंट बैंक, जिसको आरबीआई ने यहाँ पर उसको भी बैन कर दिया है। फिलहाल अगर करंट टाइम के बारे में बात करें भाई, अगर हर कोई ये चाहता है कि हमें रेगुलर जो भी ट्रांजेक्शन करनी होती है उसके लिए एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट मिल जाए, तो भाई अगर आपको पेमेंट बैंक कोई भी अगर अकाउंट ओपन करना है तो मार्केट में करीब करीब आपको चार से पांच बैंक के देखने को मिल जाएंगे। जैसे आपका Airtel Payment Bank हो गया, जियो पेमेंट बैंक हो गया, एनएसडीएल पेमेंट बैंक हो गया, फिनो पेमेंट बैंक हो गया, फिर यहाँ पे इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक हो गया। इन सभी पेमेंट बैंकों में अपना अकाउंट आप यहाँ पे ओपन कर सकते हो, जो कि सभी सभी जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट होते हैं। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के बारे में या फिनो पेमेंट बैंक के बारे में या फिर एनएसडीएल पेमेंट बैंक के बारे में, इन तीनों पेमेंट बैंक में एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम आपको ये देखने को मिलेगी, हर जगह इनकी आपको सर्विस देखने को नहीं मिलेगी जहां पर आप अपना कैश विड्रॉ कर पाओ या फिर कैश डिपॉजिट कर पाओ। दूसरी प्रॉब्लम यह है कि इनका जो भी एप्लीकेशन उसका इंटरफेस भी उतना ज़्यादा ठीक नहीं है। इसके बाद एप्लीकेशन में कई बार आपको एरर देखने को मिल जाता है, तभी ज़्यादा लोग यहाँ पे अकाउंट अपना ओपन नहीं कर पाते हैं। अगर करंट टाइम के बारे में बात करें, अगर हम बेस्ट अकाउंट के बारे में सर्च कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे दो बैंक के देखने को मिल जाएंगे। एक आपको यहाँ पे Airtel Payment Bank देखने को मिल जाएगी, दूसरा आपको यहाँ पे जियो पेमेंट बैंक देखने को मिल जाएगी। अगर इन दोनों में से किसमें अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहिए पहले ये डिस्कस कर लेते हैं, इसके बाद ये भी डिस्कस कर लेंगे भाई एक रेगुलर सेविंग अकाउंट में और एक पेमेंट बैंक में क्या क्या डिफरेंस देखने को मिल जाता है, ताकि हमें यहाँ पे अकाउंट ओपन करने में काफी ज्यादा आसानी हो जाए। फिलहाल अगर हम जियो पेमेंट बैंक के बारे में बात करें, सबसे नेगेटिव पॉइंट ये है कि इसमें आपको कोई भी फिजिकल डेबिट कार्ड नहीं मिलता है। दूसरी प्रॉब्लम यह है कि जियो पेमेंट बैंक नया है मार्केट में, तो अभी ये क्या है इसकी हर जगह पे आपको सर्विस देखने को नहीं मिलेगी। वही अगर हम Airtel Payment Bank के बारे में बात करें, सबसे पुराना पेमेंट बैंक है और आपको हर एक कोने में इसकी सर्विस देखने को मिल जाएगी। लेकिन Airtel Payment Bank में एक नेगेटिव पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए, इसमें आपको फिजिकल डेबिट कार्ड मिलता है जो कि प्लस पॉइंट है, लेकिन फिजिकल डेबिट कार्ड के लिए आपको करीब तीन सौ रुपए का चार्जेस भी पे करना पड़ेगा। Airtel Payment Bank में आपको यहाँ पे एनुअली मेंटेनेंस चार्जेस वगैरह भी पे करना पड़ जाता है। ओवरऑल देखोगे यहाँ पे आपको दो चार सौ रुपये पे तो करना पड़ता है, लेकिन आपको बेनिफिट काफी सारे देखने को मिल जाते हैं। लेकिन अब यहाँ पे बात करना ये भी जरूरी है भाई, अगर मुझे एक रेगुलर सेविंग अकाउंट चाहिए और यहाँ पे जो पेमेंट बैंक है इन दोनों में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले बात करें regular saving account. Regular saving account जैसे आप H D F C, I C I C I bank, S B I bank या जितने भी बैंक है अपना जाकर वहाँ पे रेगुलर सेविंग अकाउंट जब आप ओपन करवाओगे तो वहां पर आपको यहाँ पे अनलिमिटेड पैसा अपने अकाउंट में रख सकते हो, एफडी करवा सकते हो, आरडी करवा सकते हो, debit card, credit card, loan सब कुछ ले सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वही हम पेमेंट बैंक के बारे में बात करें, चाहे वो कोई सी पेमेंट बैंक हो, उसमें आपको देखने को मिलेगा सिर्फ दो लाख रुपए तक अपना सेविंग करके रख सकते हो। इसके अलावा आप वहाँ पे आरडी, एफडी, क्रेडिट कार्ड या लोन ये सब में से कुछ भी सर्विस नहीं ले सकते हो, वो सिर्फ आपको पेमेंट ट्रांजेक्शन करने के काम में ही आएगी। अगर आपको रेगुलर सेविंग अकाउंट चाहिए, अगर जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट चाहिए तो आप इंडसइंड बैंक में जा सकते हो, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, क्योंकि इसमें मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया हो जहां पर आपको मैंने बताया हो किस तरीके से अपना अकाउंट यहाँ पे ओपन कर सकते हो। ओपन करने का पूरा प्रोसेस आप वहां पर देख करके अकाउंट भी ओपन कर पाओगे। फिलहाल अगर आपको यहाँ पे पेमेंट बैंक ही चाहिए जो कि रेगुलर ट्रांजेक्शन के लिए चाहिए तो आप Airtel Payment Bank के साथ जा सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ भाई Airtel Payment Bank में अपना अकाउंट आप किस तरीके से ओपन कर पाओगे। सो दोस्तों Airtel Payment Bank में अपना अकाउंट ओपन करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, उस पर आप जैसे क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे। एयरटेल thanks application को डाउनलोड कर लेंगे, इसके बाद इसको ओपन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ आने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालकर सिंपल से आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ आने के बाद आपको अपने लोकेशन को इनेबल कर लेना है। इसके बाद अलाउ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोबारा से अलाउ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखेंगे आपके सामने कुछ होम पेज इस तरीके से दिखाया जाएगा। यहाँ आने के बाद दोस्तों अगर आपको वॉलेट का या फिर अकाउंट ओपन करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा होगा तो नीचे की तरफ आएंगे, आपको चार ऑप्शन मिलेगा। इस पर सिंपल से मैनेज वाले पे क्लिक कर देंगे। यहाँ आने के बाद देखेंगे गेट वॉलेट का ऑप्शन मिल जाएगा। अभी आपको मैं ये भी दिखाता हूँ, अगर आपको अकाउंट वाला ऑप्शन कहाँ पे मिलेगा तो सिंपल से आप देखें यहाँ पे मोर का ऑप्शन मिल रहा है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ओपन बैंक अकाउंट वाला ऑप्शन भी मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हमें अपना वॉलेट क्रिएट करना है, इसलिए हम गेट वॉलेट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ आने के बाद इस वॉलेट के बारे में सारी जानकारी भी आपको देखने को मिल जाएगी। इसके बाद नीचे गेट स्टार्टर पे आप सिंपल सा क्लिक कर देंगे। यहाँ आने के बाद सबसे पहले अपना फर्स्ट नेम डालेंगे, लास्ट नेम डालेंगे, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे, अपना ईमेल आईडी डाल देंगे, अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे। सेलेक्ट आईडी पे क्लिक करके यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे कि आप कौन सी आईडी देने वाले हैं और जो भी आईडी आप देने वाले हैं उसका यहाँ पे नंबर डाल देंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे। नीचे एक बॉक्स दिया रहा उस बॉक्स पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। यहाँ आने के बाद चार डिजिट का आपको अपना एम पिन बना लेना है, दोबारा से कंफर्म एम पिन कर देना है। इस एम पिन की जरूरत आपको बार बार जब पड़ेगी जब इस एप्लीकेशन में आप लॉगिन होंगे या कोई भी ट्रांजेक्शन करेंगे, इसलिए इस एम पिन को ध्यान में जरूर रखिएगा। इसके बाद नीचे आपको सिंपल से डन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर सिंपल से आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देखेंगे आपके वॉलेट की लिमिट दिखा दी जाएगी, जिसमें देखेंगे कि आप नौ हजार रुपए तक अपने वॉलेट में रख सकते हैं और नौ हजार रुपए तक ही यहाँ से ट्रांजेक्शन कर पाएंगे। अब नीचे सिंपल से आपको एक्सप्लोर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आप होम पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पे देखेंगे अपग्रेड अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे अपग्रेड अकाउंट का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो जैसा मैंने आपको पहले बताया था, मैनेज में जाकर क्लिक करके वहां से भी आप अकाउंट पे क्लिक कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे हमें अपग्रेड अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है, सिंपल से हम इस पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ आने के बाद आपके डिजिटल सेविंग अकाउंट पे क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे सारी जानकारी दी गई, आप इसको आसानी से पढ़ भी सकते हैं। इसके जस्ट बाद नीचे आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। यहाँ आने के बाद आपको अपने aadhar card का नंबर डाल देना है, अपने पैन कार्ड का नंबर डाल देना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जो भी आपके aadhar card से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ आने के बाद आपको अपनी एक सेल्फी लेना है। सेल्फी लेते समय इस बात का जरूर ध्यान रखेंगे कि आपकी लाइटिंग वगैरह प्रॉपर आनी चाहिए और आपकी सेल्फी बिल्कुल साफ आनी चाहिए। सेल्फी लेने के लिए आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे आपके aadhar card से आपकी सारी जानकारी ले ली जाएगी जो आपके सामने यहाँ पे दिखा दी जाएगी। कुछ डिटेल्स रह जाती है जिसको आपको फिलअप करना है, जिसमें कि सबसे पहले आपको अपने फादर का नेम डाल देना है, मदर का नेम डाल देना है। इसके बाद आपको ये सेलेक्ट करना है आप सिंगल है या मैरिड है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी को डाल देना है और सेलेक्ट करना है कि आप यहाँ पे सैलरी पर्सन या स्टूडेंट है, जो भी होंगे आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद जो भी आपकी एनुअल इनकम होती होगी उसको भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ आने के बाद आपसे पूछा था जो करंट एड्रेस है और जो आपका रेजिडेंटल एड्रेस है वो सेम है, अगर सेम है तो आप यस पे क्लिक कर देंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करके कोई भी अपना करंट एड्रेस भी आप यहाँ पे फिलअप कर पाएंगे। इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ आने के बाद आपको अपनी नॉमिनी की डिटेल फिलअप करनी है, जिसमें कि सबसे पहले नॉमिनी का नाम डाल देना है, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, नॉमिनी से क्या रिलेशन है आप उसको इंटर कर देंगे। आपका और नॉमिनी का अगर एड्रेस सेम है तो आप यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करके नॉमिनी की भी एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर देंगे। सो दोस्तों यहाँ पर हमारा अकाउंट ओपन होने के लिए लास्ट स्टेप रह गया, जो कि वीडियो कॉल केवाईसी करनी है।
इसके लिए हम यहाँ पे सिंपल से शेड्यूल नाउ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे देखें इनका चैट बॉक्स खुल जाएगा, जिसमें बताया जा रहा है कि अगर आप वीडियो कॉल के लिए तैयार है तो आप सिंपल से नाउ पे क्लिक कर देंगे, अगर नहीं है तो आप इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। फिलहाल हम यहाँ पे सिंपल से नाउ पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखेंगे Airtel Payment Bank की तरफ से एक एजेंट हमसे जुड़ते हैं जो कि हमारे पैन कार्ड, Aadhar card, यहाँ तक हमारे सिग्नेचर वगैरह वेरीफाई करते हैं। आपके बैंक अकाउंट के रिलेटिव आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे जिनको आपको यहाँ पे आंसर करना है। इस तरीके से आपके वीडियो कॉल केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद अपने होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद आपको अपने अकाउंट की पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे वॉलेट अकाउंट पे क्लिक करेंगे आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड दिखा दिया जाएगा। व्यू डिटेल पे क्लिक करके वर्चुअल डेबिट कार्ड के आप यहाँ पे नंबर हो गया, सीवीवी नंबर हो गया, एक्सपायरी मंथ ईयर वगैरह सब कुछ देख सकते हैं। और इसके माध्यम से अपना फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कहीं पर भी अपना अकाउंट बना सकते हैं और ऑनलाइन कहीं पर भी इस डेबिट कार्ड का यूज भी कर पाएंगे। इसके साथ साथ एयरटेल पॉइंट पे जाकर के कैश भी विड्रॉ कर पाएंगे। सो दोस्तों इस तरीके से आप Airtel Payment Bank में अपना zero balance saving account open कर सकते हो, जिसके बारे में मैंने पूरी डिटेल में जानकारी आपके साथ शेयर कर दिया। अगर आपको एक रेगुलर सेविंग अकाउंट ओपन करना है तो आप IndusInd बैंक के साथ जा सकते हो, जिसमें मैंने डिटेल वीडियो बनाया, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जाकर आप चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो के लिए एक लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिए, कोई भी डाउट हो प्लीज कमेंट कर जरूर बताइए। चलिए फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।